कश्मीर के कालीन उद्योग से अच्छी खबर आई है यहां QR बेस GI टागिंग में कालीनों की मांग अंतराश्विस करपर बढ़ा दी है 115 करोड के कालीन हाल ही में GI टागिंग के साथ जर्मनी रवाना किये गए है GI टागिंग से कालीन के मशीन की जगा हाथ से बुने होने बुनकर और उसकी जानकारी होती है जिससे असली और नकली का फर्क साफ हो जाता है हाल ही में इन कालीनों को सर्टिफाई करने का काम शुरू हुआ है जिसे कश्मीरी कालीनों की मांग तुर्की और इरान के कालीनों के मुकाबले की होने की उमीद है काफी समय से कश्मीर का कालीन उद्योग मंदे की मार्स से जूच रहा था G.I. टागिंग के लागू हो जाने से हालाद जल्द और बहतर होने की उमीद है